आपने तो गमला में बहुत सारे फूल लगाए होंगे जो कि छत पे होगा। आज अब फूल प्लांट का नहीं बात करेंगे, हम फल के बारे में बात करेंगे। बीस ऐसे फल के बारे में बात करेंगे जिसका जानकारी आपके पास नहीं होगा और मैं इसका लगाने का विधि बता दूँगा, गमला में कितना इंच गमला में लगाना चाहिए और वे कैसे लगाना चाहिए, सारे चीज़ के बारे में बताएँगे। पूरा अंत तक वीडियो देखते रहें। पहला नंबर पे बात करें तो आप बेर का प्लांट लगा सकते हैं।
मखनिया दास।
बेर का प्लांट मेरा लगाए थे, वो बहुत अच्छा हो गया और ये सत्तर अस्सी रुपये में दे देगा।
ए गिर जइहा।
दाम भी हम उसका बता देंगे। अगर जो भी आपको प्लांट इसका वेराइटी चेक करना है तो नंबर वन एग्रीकल्चर पे जाके वेराइटी सभी प्लांट का चेक कर लीजिएगा।
आ छौरी सब घिचिए देल। ई मर्दे कहलै जानल।
उस पर वेराइटी का भी नाम बताए हैं जो कि भारत के उत्तरी भारत के क्लाइमेट में लग जाए। बिहार, यूपी, महाराष्ट्र, पंजाब, हरियाणा इस साइड में जहाँ वर्षा मतलब पाला नहीं पड़ता हो और ज़्यादा ठंड नहीं रहता हो, वैसा वेराइटी मैं बताया हूँ। ऐसे तो आप नर्सरी में जाइएगा, इसमें से पहला नंबर पे बात कीजिएगा तो ये ले ले सकते हैं बैर का प्लांट, कश्मीरी बैर करके आता है और ये बहुत अच्छा देखने में, खाने में भी आता है।
फेकले है उ घर लेकिन देले न।
अगला बात करें तो पैशन flower, passion flower अलग होता है, पैशन फ्रूट अलग होता है, फ्रूट वाला प्लांट अलग होता है, ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है।
That ain't gonna work for me. I don't wanna live without you.
पैशन फ्रूट का आप प्लांट ले लीजिए, ये आपको डेढ़ सौ या एक सौ अस्सी रुपये में देगा, वो भी ठंड के मौसम में देता है, वो आप ले सकते हैं। और ये बहुत अच्छा देखने में भी लगता है। ऐसे भी ये लगा लीजिएगा, नहीं खाने के लिए ऐसे भी घर पे रहेगा। तो ये इसमें दो वेराइटी आता है। नंबर वन एग्रीकल्चर पे पूरा डिटेल बताए हैं कैसे कौन कौन वेराइटी आता है। और ये दो वेराइटी, एक वेराइटी जो है भारत सरकार द्वारा विकसित किया गया है आईसीआर द्वारा। अगर आईसीआर दिल्ली में आप अगर हैं तो अगर उस एरिया में है तो आईसीआर दिल्ली में संपर्क कीजिएगा, तो वहाँ आपको ये सब प्लांट आराम से मिल जाएगा। मैं जो फल बताऊंगा, अगला बात करें तो ये पंजाब ब्यूटी करके आता है नाशपाती का प्लांट, ये खूब आजकल चलन में आ गया है। मैं उसी का प्लांट लाया हूँ, ये लगाना है। और ये गमला में मैं नहीं लगाऊंगा, इसका बहुत बड़ा प्लांट होता है, गमला में भी आप लगा सकते हैं पंजाब ब्यूटी। ये कलम विधि द्वारा तैयार किया गया है तो गमला में लगाना बहुत आसान रहता है। ऐसे ही मैं इसे बहुत बड़ा प्लांट बनाऊंगा, उसके बाद उससे कलम लेके फिर गमला में लगा दूंगा और गमला में लगा के फिर वीडियो बनाऊंगा। ऐसे तो बहुत सारा मेरे पास चीकू है वो गमला में, अमरूद है गमला में, उसके बाद नींबू है, उसके बाद अनार है, ये सब गमला में है। ये सब भी सितंबर महीने में आप आराम से लगा सकते हैं। अगला बात करें तो बी एन आर अमरूद का बात कर रहे हैं, इसका भी मैं नीचे ज़मीन पे लगा रहा हूँ। एक अमरूद मेरे पास गमला में है और एक ज़मीन पे रखूँगा। ज़मीन पे इसलिए रखूँगा जो ज़्यादा फल दे और इससे आपका घर के चारों तरफ रहता है तो ज़्यादा से ज़्यादा धूप नहीं घर में जाता है, जिससे आपको देखने में भी बहुत अच्छा ग्रीनरी रहेगा और ज़्यादा फलता है। अगर ये गमला में आपका पाँच के जी फल रहा है तो ये आपके जहाँ रहेगा वहाँ दो सौ के जी, तीन सौ के जी के हिसाब से फलेगा, जो कि देखने में भी अगर इसमें पंद्रह दिन पानी भी नहीं दिए तो कोई बात नहीं है। गमला वाला में रोज़ाना आप पानी देना होगा।
और ये बी एन आर का मुझे डेढ़ सौ रुपये में पड़ा था। आपके पास कितना में मतलब आपके क्षेत्र में मिल रहा है? आजकल बी एन आर अमरूद खूब सक्सेस है, लेकिन खाने में उतना मुझे अच्छा नहीं लगता है, लेकिन वीडियो बनाने के लिए तो मुझे रखना ही होगा, इसलिए मैं रख रहा हूँ। और इसमें एक बोरी में गोबर की खाद दे दिया हूँ। इस पर डिटेल भी वीडियो नंबर एग्रीकल्चर पे भी अवेलेबल है और gardener dost पे तो अवेलेबल ही है, उस पर भी आप देख सकते हैं। दोनों पे आप मिल जाएगा। gardener dost पे भी आपको अमरूद के विधि कैसे लगा सकते हैं, सारी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। अगला बात करें तो आज थाई अगर कटहल का बात कर रहे हैं, थाई कटहल भी आप लगा सकते हैं, जो कि आपको कोई भी नर्सरी में आराम से मिल जाएगा। आपको ये भी सौ डेढ़ सौ में आराम से मिल जाता है। इसमें आप सब्जी वाला वेराइटी अलग आता है, पकने वाला अलग आता है और एक बार मासी आने लगा है, वो भी बहुत अच्छा देखने में लगता है। ऐसे तो थाई कटहल की बात करें तो ये बहुत अच्छा सुंदर भी लगता है। ऐसे भी प्लांट रहेगा, अगर गमला में नहीं है ऐसे भी लगा रहे हैं तो भी देखने में बहुत अच्छा लगता है। थाई कटहल आजकल नया वेराइटी ये आया है। ऐसे तो बहुत सारा वेराइटी आजकल है, बी एन आर द्वारा भी विकसित किया गया वेराइटी है एक, वो भी आप लगा सकते हैं। ऐसे ख्वाजा करके आता है और भी बहुत सारा वेराइटी आता है। ऐसे नंबर वन एग्रीकल्चर पे बीस पच्चीस वेराइटी बता दिए थे, जो कि यहाँ वाला क्लाइमेट में होगा, लेकिन थाई वाला जो है आपके गमला के लिए सूटेबल होता है। थाई वाला में लगाने में आपको कोई ज़्यादा वो रह रहता है। बाईस इंच का गमला एक ले लें और उसी में लगा दें, या कंटेनर ले लें उसी में लगा दें, और उसमें मिट्टी भरने के लिए आप मिट्टी और वो gardener सॉइल बहुत अच्छा बनाना होगा और कोकोपीट का ज़्यादा प्रयोग करना होगा, क्योंकि ज़्यादा भारी होगा तो छत गिरने का चांस रहता है, इसलिए कम भारी वाला। इस पर अगला बात करें तो नींबू का बात कर रहे हैं, जो कागजी नींबू आता है। कागजी नींबू में एल आर करके आता है और ये सिट्रिक अनुसंधान महाराष्ट्र से भी मंगवा सकते हैं, वहाँ बहुत तरह का नींबू विकसित किया गया है। वहाँ से आप प्लांट एक दो मंगवा सकते हैं, या आप अपने नज़दीकी कोई नर्सरी से मंगवा सकते हैं। सिट्रिक अनुसंधान में दस बीस वेराइटी है, जो कि कुछ बारहमासी है। क्या बात करें तो कागजी बेल की बात कर रहे हैं। ये बड़ा बड़ा बेल होता है, अगर आप गमला में लगाइएगा तो दो तीन फलेगा, चार, लेकिन अगर ज़मीन पे लगा दीजिएगा तो यही सौ दो सौ तीन सौ फलने लगता है, क्योंकि ज़मीन पे इसका ज़्यादा ये होने लगता है और गमला में थोड़ा कम होता है, इसलिए गमला में आप ज़रूर इसे लगा सकते हैं। गमला में लगाने के लिए आपको ये करना होगा, कोई कंटेनर रखना होगा, और अगर पत्ता के लिए भी लगा रहे हैं तो भी ठीक है, अगर गमला में लगा रहे हैं तो आराम से लग जाएगा। कंटेनर में थोड़ा बड़ा लीजिएगा, उसमें लगा दीजिएगा, जो कि बहुत अच्छा होता है। पिस्ता की बात करें अगला बार तो पिस्ता भी बहुत अच्छा होता है। पिस्ता बादाम का तो एक ही वेराइटी ये जो होता है, ये वाला आपको वेराइटी मिलेगा, वो आपको कोई भी ऑनलाइन शॉप से मिल जाएगा, वो वेराइटी है वो वो वेराइटी आपको बहुत सारा जगह जैसे सेब हरमन नाइन्टी नाइन रहता है, वैसे ही इसका वेराइटी आपको कोई भी नर्सरी में मिल जाएगा, जो कि गर्म प्रदेशों के लिए रहता है। मतलब इसमें जहाँ पैंतालीस डिग्री भी तापमान पचास तक चला जाता है, वहाँ के लिए ये रहता है। ये लगाना भी बहुत आसान है और ये जैसे आम या लीची लगता है, वैसे ही आप गमला में लगा सकते हैं और बड़ा सा ये प्लांट आप ले लीजिए। अगला बात करें तो स्टार फ्रूट स्टार फ्रूट आजकल खूब नाम में है और स्टार फ्रूट का बहुत सारा वेराइटी आता है। ये देखिए कितना छोटा में फलने लगा, ये भी बहुत अच्छा इसका आता है। ये भी प्लांट आपको कोई भी नर्सरी में सत्तर या अस्सी रुपये में मिल जाएगा, जैसे पिस्ता का बादाम का मिलता है और पिस्ता और एक और बादाम आता है जो बादाम में ये इसे कहा जाता है, वो भी बहुत अच्छा मिलता है। वो भी आपको आप आई सी आर में अगर संपर्क कर रहे हैं तो वहाँ आराम से ये सब प्लांट मिल जाएगा, वो भी सत्तर अस्सी बीस पच्चीस रुपये में। ऐसे तो ये सब लगाना बहुत आसान है, वहाँ से आप दस बारह वेराइटी ले आइए, फिर दोबारा लाइएगा, ऐसे ही करके लगा सकते हैं।